चलिए सीख कवाब बनानी के रेस्ति शुरू करते हैं यहां पर हमने लिया है 250 ग्राम मटन मिंस तो यहां पर हमने मटन मिंस जो हमारे पास था उसको अच्छे से वाश करके और बॉइल कर लिया है पानी जो है स्टेंड कर दिया है तो इस यहां पर तीन हरी मिर्चे डालेंग एक टी स्पून के करीबी हमारा होम मैंड मासाला है तो दिया है आप यहां पर हम लेंगे एक मिसिज्यार और आपकने हमने स्कीम को डाल देना है ग्राइंड करेंगे सारी चीजे मिला के कि थोड़ा थोड़ा गर के ग्राइंड करेंगे तो थोड़ा मिसाला अभी इसमें डाल देते हैं अब से एक बॉल में डाल लेते हैं अभी अबने पानी नहीं डाला कि ग्राइंड कर देता है इसी तरह से बाकी कीमे को चना है इसको भी और यहरी मिर्श लासो नदरक एक बीच को भी ग्राइंड कर लेते हैं यह दूसरा बैज भी पिस गया, इसने हम देला एसो नद्रा मिर्च और चने जो भुने वाले थे उनको डाल के ग्रैंड कर लिया थोड़ा सा पानी डाल लिया था कि ट्राइ हो जाता है इस तरह से निकाल लेते हैं बाउने इस तरह से मिक्स कर लेंगे तो यहां पर कैसी एक अंडा भी इसमें डाल देंगे और अच्छे से इसके पेक्स कर लेते हैं अब यहां पर हम लेंगे अच्छे से हमने वाश कर लिया है इसमें लगा लेते हैं इसमें इस तरह से शेप देके ऐसे निकाल सकते हैं फ्राइ कर लेंगे इस तरह से शेप दे सकते हैं में अब तो कोईले में नहीं बना रहे हैं इसको फ्राइ कर लें इस तरह से शेप दे कर देंग लिया यहां पर सारे सीपटे से यहां पी शेव देखे कवाब रख दिया होने के लिए दोरों साइड से अच्छे से फ्राइ दलेते हैं तो यहां पर कवाब कर लेते हैं हमने कवाब राइ किये हुए है इस पोड़ी से और टीने ड्राइ किया हुआ कुदीना है मारे प्रस को डाल देंगे मेल्ट किया हुआ बटर है जोकि अब इस कवाब की उपर डालना है प्राइख कवाब से थोड़ा सा जोटी रहेंगे और इसे बहुत बढ़िया सा फ्लेवर आएगा यह मारा सीख कबाब रेड़ी है इस तरह से सर्फ कर सकते हैं उपर से मेल्ट की अवा बटर डालनेंगे आई होब की रसी पसंद आई होगी सीख कबाब की से जरू ट्राइ कीजेगा और अगर हमारे चैनल अभी तर सब्सक्राइब ने किया तो सब्सक्राइब कीजिए होगे थैंक यू थैंक यू पर अच्छी तेनी रस्बी नेव लुप की साथ, टेक्यार